आप सभी का Deeps Kitchen में स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ गाजर मटर की बहुत ही मज़ेदार स्वादिष्ट सब्ज़ी। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पे मैंने दो मीडियम लिए हैं प्याज, एक छोटी ली है मैंने हरी मिर्ची और मैंने चार से पाँच यहाँ ले लिए हैं लहसुन। इन सबको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। आधा इंच के करीब टुकड़ा लिया है मैंने अदरक का, उसको भी मैंने चॉप कर लिया है। और यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। दो छोटे चम्मच जीरा लिया है मैंने, आधा छोटा चम्मच। जीरा को थोड़ा सा चटकाएंगे जिससे कि जीरा जो है चटकने से अच्छा लगता है। और साथ ही यहाँ पे मैंने ली है हल्दी हल्दी ली है एक चौथाई छोटा चम्मच। इन सबको अच्छे से गर्म करने के बाद उसके बाद यहाँ पे मैंने अदरक और लहसुन को पीस लिया है और साथ ही मैंने हरी मिर्ची काट ली है। इनको मैं थोड़ा सा चला करके इनको भी मैं अच्छे से तेल में भून लूँगी, जिससे कि इसके फ्लेवर जो हैं बहुत अच्छे आएंगे। मैंने यहाँ पे बारीक काट लिया है प्याज को और प्याज को काटने के बाद मैंने उसको भी तेल में डाल दिया है। और साथ ही अब मैं इन सबको एक से दो मिनट चला लूँगी, जिससे कि जो हमारे मसाले हैं वो प्याज जो है हमारे वो भुन जाएंगे। ये देखिए किस तरह से हमारा जो प्याज है वो भुन रहा है। हल्का गुलाबी होने तक ही बस इसे भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना, क्योंकि हमें जो है इसका अगर हम ज़्यादा भूनेंगे तो फ्लेवर्स नहीं आ पाएंगे। यहाँ पे हमें इसमें gajar matar ki sabji में थोड़ा सा अदरक, लहसुन और प्याज का फ्लेवर भी आए तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बन करके आती है। बहुत ही आसानी से बन जाती है ये सब्ज़ी और बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर आती है ये। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ले लिए है गाजर और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं मटर। आधा किलो गाजर लिया है और आधा किलो ही मैंने यहाँ पे मटर लिया है। गाजर को आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। यहाँ पे मैंने गोलाई में काटा है। Gajar matar ki sabji जब बनती है तो उसमें अगर गाजर को गोलाई में काटें तो गाजर मटर दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है और खाने में भी आरामी से इसे हम खा सकते हैं। ये देखिए किस तरह से जो है आराम से खा लेंगे हम इसे। हमने इसे इसीलिए गोल गाजर काटी है। यहाँ पे अब हम डालेंगे हैं अपने मसाले। मसाले डालने से पहले मैंने इसको अच्छे से भूनना है। मैं इसको तेल के अंदर और जो मैंने प्याज लहसुन करा है उसके अंदर सब्ज़ी को मैं अच्छे से एक से दो मिनट इसको हिला मिला लूँगी। और ये देखिए किस तरह से मैं इसको मिक्स कर लूँगी, जिससे कि जो हमारे जितने भी फ्लेवर्स हैं वो सब्ज़ी के अंदर अच्छे से आ जाएं। यहाँ पे मैंने सब्ज़ी चला ली है और सब्ज़ी चलाने के बाद अब यहाँ पे जाएंगे थोड़े से मसाले। मसाले जाएंगे यहाँ पे। मसालों में मैंने यहाँ डाली है हल्दी एक चौथाई चम्मच, आधा चम्मच के करीब यहाँ पे डाला है मैंने लाल मिर्च, यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है एक चम्मच के करीब। अब इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी फिर से, जिससे कि जो हमारे मसाले हैं वो सभी सब्ज़ी में अंदर तक चले जाएं। यहाँ पे जो है मैंने जितने भी मसाले लिए हैं वो छोटे चम्मच से लिए हैं। अब ये इनको अच्छे से मैं चला लूँगी, उलट पलट कर लूँगी, जिससे कि जो फ्लेवर है वो अच्छा सा आ जाएगा। ये देखिए, ये चलाना बहुत ज़रूरी है जिससे कि सब्ज़ी जो है वो मस्त अच्छी बन के आती है और नीचे लगती भी नहीं है। अब ये देखिए, हमने सारे मसाले जो हैं इसमें डाल लिए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैंने इसको चला लिया है और मैं आपको दिखाऊंगी कि इसकी रंगत बहुत बढ़िया बन कर के आ रही है। यहाँ पर कितने अच्छे लग रहे हैं दिखने में ये। यहाँ पे सभी मसाले मैंने डाल लिए हैं, सिर्फ यहाँ पे नमक रह गया है, तो अब मैं यहाँ पे नमक भी डाल दूँगी। यहाँ मैं नमक जो है वो एक छोटा चम्मच के करीब डाल रही हूँ। नमक थोड़ा सा यहाँ मैं ज़्यादा ही रखना चाहती हूँ, जिससे कि जो सब्ज़ी है जब बनकर आएगी तो उसमें नमक की कमी ना रहे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब नमक डाला है। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। अब नमक डाल करके भी मैंने थोड़ी सी सब्ज़ी को उलट पलट करके चला लिया है, जिससे कि नमक जो है वो भी अंदर तक अच्छे से चले जाए। अब यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है। कढ़ाई में मैंने इसको ढक्कन लगा करके ढक के रख दिया है। अब मैं इसको स्लो फ्लेम पर बनाऊंगी। इसकी जो फ्लेम है वो मैं स्लो रखूंगी और स्लो फ्लेम पर मैं इसको पका लूँगी। जब तक ये नहीं होती तब तक इसकी फ्लो स्लो फ्लेम रख के पकाऊंगी। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी जो है ऊपर से डाल दिया है। वो मैंने इसलिए पानी ऊपर से डाला है जिससे कि जो सब्ज़ी है वो जल्दी बन के आ जाएगी और साथ ही जो सब्ज़ी है वो हमारी नीचे भी नहीं लगेगी। अक्सर होता ही है कि जब हम सूखी सब्ज़ी बनाते हैं तो वो नीचे लग जाती है, तो इसलिए मैंने ये डाला है पानी थोड़ा सा। अब यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच जो है वो चीनी डाल दी है और पानी मैंने इसलिए भी डाला है जिससे कि जब हम चीनी डालते हैं तो थोड़ा सा जो चिपचिपापन आ जाता है सब्ज़ी में, तो उसको अवॉइड करने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे तो आपकी जो सब्ज़ी है वो सॉफ्ट और बहुत अच्छी बनकर आएगी। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने पानी और डाल दिया है जिससे कि सब्ज़ी नीचे भी ना लगे, क्योंकि थोड़ी सी सब्ज़ी नीचे लगनी शुरू हो गई थी मेरी। अगर इस तरह से होता है तो आप पानी थोड़ा सा डाल सकते हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा और चला लूँगी और एक से दो मिनट इसे ढककर और बनाऊँगी, जिससे कि हमारी सब्ज़ी जो है वो अच्छे से पक जाए, कच्ची ना रहे। ये देखिए, मैं इसे थोड़ा सा और चला लूँगी जिससे नीचे ना लग जाए।
अब यहाँ पर मैं इसको ढक्कन बंद कर दूँगी फिर से और मैं इसको दो से तीन मिनट जो है स्लो फ्लेम पर ही इसे पका लूँगी, जिससे सब्ज़ी जो है अच्छे से बन जाए। कई बार गाजर जो होती है सर्दियों में नहीं गल पाती है तो गाजर भी अच्छे से गल जाएगी और मटर भी हमारी कच्ची नहीं रहेगी। तो इसलिए जो है इसको हम थोड़ी देर और पका लेंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। अब यहाँ पे मैंने ऊपर से डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। सब्ज़ी हमारी रेडी है बनके। ये देखिए हम चेक कर लेंगे, ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बन गई है, बिल्कुल भी अब ये कच्ची नहीं है। अब हम इसको सर्व कर सकते हैं। रेडी है बनके हमारी सब्ज़ी। देखिए मैंने गाजर भी चेक कर ली है और मटर भी चेक कर लिए हैं। ये दोनों चीज़ हमारे बहुत बढ़िया से बन कर के आ गए हैं। मैंने जो गरम मसाला डाला था और चाट मसाला डाला था उसको भी मैंने यहाँ पे चला के जो है देख लिया है। ये देखिए मैं एक बार और चेक कर रही हूँ, दिखा रही हूँ आपको। ये सब्ज़ी हमारी जो है वो अच्छे से बन गई है। बहुत ही आराम से हमारी गाजर भी कट रही है। अब ये देखिए सब्ज़ी हमारी बन कर के बिल्कुल रेडी हो गई है, तैयार हो गई है। अब हम इसे सर्व कर सकते हैं। इसको आप रोटी पराठे के साथ, पूरी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ Enjoy कर सकते हैं। और अगर आप दाल चावल खा रहे हैं तो दाल चावल के साथ भी आप इसको सूखी सब्ज़ी को खा सकते हैं। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे वीडियोस को Like, Share, Comment और चैनल को Subscribe करिए। Thank you, bye.